जञवंग मेरा तीन फुट पर एक पौधा है और यहां पर एक पौधा है एक तीन फुट की दूरी है और यह जो दूरी है दोस्तो poop बता दो कि यह 4 हुद की है इस से क्या होगा जब जगा रहेंगा बीच में तो आपका पौधा एक में टेच नहीं होगा और फल फुल लेकिन आप सब्जी कब बेच सकते हैं सही ढंग से आपके खेतों में लग जाए लेकिन आपको भ्राइटी का भी ध्यानध रखना है और सही पालन करना है अपने की तभी आप उससे उत्पादन ले सकते हैं लेकिन किसान भाई जो पहले हमारे नए किसान रहते हैं लेकिन ऐसी कुछ सबजिया लगा देते हैं दोस्तों कि उनको नुक्सान लग जाता है लेकिन इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप एक सबजी लगाएं और दो तीन महीने तक उससे आप 4-5 महीने तक रुपे हैं रुपे कमाएं तो दोस्तो सबसे अच्छी खेती है मिर्ची की सबसे महंगा रेट मिलता है आपको गर्मियों के महीने में या फिर बरसाथ में अगर इस का रेट लेना है आपको सही ढंग से मंडी रेट सबसे अच्छा दाम लेना है तो किस टाइम में आपको रुपाई करनी है और कौन सी ब्राइटी का आपको चैन करना है तो दोस्तो बने रहें वीडियो के साथ मैं आपको बताऊंगा मैं सुराण कुमार महुरिया आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल महुरिया चैनल पर तो दोस्तो आप यह देख सकते हैं मैंने नरसरी लगाई है दोस्तो नरसरी ही नहीं मैंने इसकी रुपाई भी कर दी है मैं लाइब वीडियो आप सबको दिखाऊंगा यही आपको बीज ला करके और अपने खेतों में नरसरी यह देख लीजिए कैसा इसका पौधा है कितने मोटे मोटे हैं प्राइब को मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ लाइफ प्रूप दिखा रहा हूं दोस्तो देख लीजिए इसमें एक भी शुकृण नहीं है जब यह नरसरी का पौधा ऐसा है तो जो रुपाई करेंगे अ कितने दूरी पर आपको रुपाई करना है मैं आपको बता दूँ कि यह लगभग मेरा तीन फुट पर एक पौधा है और यहां पर एक पौधा है एक तीन फुट की दूरी है और यह जो दूरी है दोस्तों आपको बता दूँ यह चार फुट की है इससे क्या होगा जब जगह का बहुत ही अच्छा हुत्पादन है अगर मेरी जानकारी अच्छी लेगी हो तो वीडियो को लाइक करना धन्यवार